फ्राइड chicken और chicken सिक्सटी फाइव तो हम सब रोज़ खाते हैं। चलिए आज हम कुछ नए तरीके का स्नैक्स बनाते हैं chicken का, जो बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही झटपट से बन जाए। आज हम बनाएंगे chicken butterfly. Real butterfly नहीं है, पर इसे हम विंग्स देंगे आज। इसे तो ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़बरदस्त स्नैक्स बनने वाला है ये। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। यहाँ पर मैं दो सौ पचास ग्राम chicken ले रही हूँ। ये boneless chicken है और इसे मैंने छोटे छोटे pieces में काट लिया है। लगभग तीन से चार इंच का एक टुकड़ा है chicken का, और इसे मैंने लेंथ वाइज एक फिंगर स्ट्रिप जैसा कट किया है। अब यहाँ पर मैं इसमें एक teaspoon ginger garlic paste डाल रही हूँ। उसके बाद इसमें मैं one teaspoon red chilli powder डाल दूँगी। हाफ़ टी स्पून ये मेरे पास फ्रेश ग्राउंडेड black pepper है, वो डाल दे रही हूँ। और एक टीस्पून मैं Tandoori masala डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो छोड़ दें। यहाँ पर मैं वन टीस्पून नमक डाल रही हूँ और उसके बाद इसमें मैं हाफ़ lemon को अच्छे से स्क्वीज़ कर दूँगी। ये हमारा फर्स्ट marination है। अब इसे अच्छे से मिला लें और मिलाकर chicken को दस मिनट के लिए रहने दें। दस मिनट के बाद हम कुछ और मसाले डालेंगे chicken में। अब मैं इसमें हाफ़ टी स्पून garam masala, one teaspoon chicken masala powder, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो फिर रहने दें। उसके बाद मैं इसमें हाफ़ टी स्पून भुना ज़ीरा पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें एक पिंच Red food colour डालूंगी। इसे ज़रूर डालें, बहुत अच्छा कलर आता है इससे। इसे हम बहुत सारे फ्लेवर का बना सकते हैं। आज हम इसे तंदूरी फ्लेवर का बना रहे हैं। अब इसे हम अच्छे से कवर करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। आधे घंटे के बाद फिर हम इसे तैयार करेंगे। जब तक ये मैरिनेट हो रहा है, इसके साथ खाने के लिए हम एक चटनी बना लेते हैं। यहाँ पर मैं मिक्सी जार ले ले रही हूँ। इसमें मैं एक कप धनिया और एक कप पुदीना डाल रही हूँ। इसमें मैं एक हरी मिर्च डाल दे रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप दो तीन हरी मिर्च डाल सकते हैं। थोड़ा salt डाल रही हूँ मैं, और इसमें मैं half teaspoon black pepper, half teaspoon भुना ज़ीरा डालूँगी। उसके बाद इसमें हाफ lemon स्क्वीज़ कर देंगे। अब इसमें एक दो टेबल स्पून पानी डालकर इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। अब मैं यहाँ पर एक कप दही ले ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे मेयोनीज़ में भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम chicken को तंदूरी फ्लेवर दे रहे हैं तो उसके साथ दही वाली चटनी बहुत ज़बरदस्त जाती है। अब उसमें मैं ये पिसी हुई चटनी डाल दूँगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर आपको नमक वगैरह इसमें कम लगे तो आप इस स्टेज पर इसमें डाल लें। तो चलिए हमारा dip तैयार हो गया है और chicken को भी मैरिनेट हुए हुए एक घंटा हो गया है। अब हम chicken को निकाल लेते हैं। ये देखें, ये बिल्कुल अच्छे से इसमें मसाला लिपट गया है। अब मैं इसमें एक टेबल स्पून maida और एक टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालकर इसे मिला लूँगी। maida और कॉर्नफ्लोर मिलाने से chicken बहुत ही कुरकुरा बनेगा। इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लें। इसे पहले आप मिक्स करके नहीं रखें, इसे हम सबसे लास्ट में ही डालेंगे। चलिए अब chicken बिल्कुल तैयार है। अब इसे क्योंकि हम तंदूरी बना रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें तंदूरी का फ्लेवर देने के लिए मैं एक टेबल स्पून इसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दे रही हूँ। उसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। तो अब चले, अब हम Butterfly chicken बना रहे हैं तो अब उसका विंग्स तैयार कर लेते हैं हम।
विंग्स बनाने के लिए मैंने दो बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं और यहाँ पर मेरे पास एक कप पानी है। एक कप पानी में मैं दो टेबल स्पून भर के कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब आलू को मैंने लेंथ वाइज कट कर लिया है, इसे बहुत मोटा मोटा नहीं, थोड़ा पतला ही पतला कट कर लें आप। ये देखें, ये जैसे पतले पतले स्लाइसेस मैंने कट करके रखे हैं, आप इसे बिल्कुल इसी तरीके से कट कर लें और इससे ही हम Butterfly chicken के विंग्स बनाएंगे। अब इसे हम इस कॉर्नफ्लोर की स्लरी में डिप कर लेंगे। अब डिप करके इसके बीच में हम एक पीस chicken का रखेंगे और इसे दोनों साइड से फोल्ड करके इसे अच्छे से हम एक टूथपिक से सील कर देंगे। इस तरीके से हम सारे Butterfly chicken को तैयार कर लेंगे। एक बार हम सबको तैयार कर लेंगे, उसके बाद हम इसे थोड़े थोड़े बैचेस में फ्राई करेंगे। ये देखें, अब सारे Butterfly chicken तैयार हो गए हैं। सारे chicken विंग्स में लग के कितने प्यारे लग रहे हैं। चलिए अब हम इन सबको फ्राई कर लेते हैं। उसके लिए मैंने एक पैन में ऑयल को गर्म कर लिया है अच्छे से। उसके बाद इसमें हम chicken डाल दे रहे हैं। ओवरलोडेड ना करें पैन को, थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। अब इसे आराम से एक साइड पकने दें पाँच मिनट, उसके बाद फिर साइड चेंज कर दें। सात से आठ मिनट में ये तल के तैयार हो जाता है। बाहर के पोटैटोज़ भी काफ़ी कुरकुरे, बिल्कुल चिप्स जैसे हो जाते हैं और अंदर के chicken भी boneless हैं, तो इसे पकने में टाइम नहीं लगता है। ये देखें, इस तरीके से इसे संभाल संभाल के हल्के हल्के फ्राई कर लें आप। ये देखें, अब ये तैयार हो गया है। इसे निकाल लेते हैं। ये पोटैटो का भी कलर बहुत अच्छा आ गया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। ऐसे ही चाहिए हमें। अब हम इन सबको फ्राई करके निकाल लेते हैं। इसे फ्राई करके किसी जाली वाले बर्तन में निकाल लें। उसके बाद इसके ऊपर वन टीस्पून चाट मसाला और one teaspoon red chilli powder डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर लें। उसके बाद इसे हरी चटनी के साथ सर्व करें। बहुत ही ज़बरदस्त लगता है, इसे ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही आसानी से भी बन जाता है। तो चले इसे फटाफट ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो फिर इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें। मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। जब तक इस बटरफ्लाई को एंजॉय करें।